हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? आज मैं प्लेन सॉफ्ट chilla recipe बताऊंगी जो बहुत ही जल्दी और बहुत ही फटाफट बनकर तैयार होती है। plane chilla ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही हेल्दी होता है और देखिए इसका कलर कितना परफेक्ट बनकर ये चिल्ला हमारा तैयार हुआ है। और साथ ही में मैं इसमें बनाना बताऊंगी आपको तीखी चटनी। यहाँ पर मैंने एक बड़े बाउल में वन कप राइस फ्लोर लिया, इसे पहले से ही मैंने अच्छे से छान लिया था। और अब हम एक कप सूजी ऐड करेंगे और थ्री फोर्थ कप अब हम इसमें योगर्ट ऐड करेंगे और फिर इसी के साथ हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे। यहाँ पर मैंने वन कप पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा थोड़ा कर कर हम पानी डालेंगे। यहाँ पर मैं तकरीबन डेढ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी मैंने ऐड कर लिया है। ये ज़्यादा पतला भी नहीं है और ज़्यादा ये गाढ़ा भी नहीं है। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैं इसे ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दूंगी। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ पर मैं तीखी चटनी बनाना बताऊंगी। सबसे पहले आप एक मिक्सर का जार लेंगे और यहाँ छोटे बाउल में मैं भुना हुआ चना लूँगी, उसको मैं जार में ऐड कर लूँगी। थोड़ी सी हरी धनिया को मैं रफली कट कर कर उसे जार में ऐड कर लूँगी। तीन चार हरे मिर्चें लूँगी। मिर्चें हमारे कड़वे नहीं हैं, आप एक या दो भी ले सकते हैं, तीखा अपने हिसाब से रखिएगा। चार से पाँच हम लहसुन की कलियाँ लेंगे और यहाँ पर दो चम्मच मैं योगर्ट यूज़ कर रही हूँ और एक चम्मच नमक डालूंगी और डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। चटनी मेरी रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे साइड में एक बाउल में निकाल कर रख दूँगी। देखिए कितना परफेक्ट कलर आया है और ये प्लेन चिल्ले के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम एक पैन में चिल्ले के बैटर को डालकर इसे अच्छे से चिल्ला बना लेंगे। देखिए कितना परफेक्ट ये चिल्ला बनकर तैयार हो रहा है और इसे तीन से चार मिनट के लिए गैस की मीडियम फ्लेम पर ये पकाएंगे और ऊपर से मैं अब थोड़ा सा ऑयल को ऊपर से मैं लगा दूंगी और फिर उसके बाद दो से तीन मिनट पकने के लिए छोड़ दूंगी। यहाँ दो से तीन मिनट हो चुके हैं और मेरा एक साइड से चिल्ला अच्छे से सेक चुका है। अब मैं उसे दूसरी साइड से सेकूंगी पलट कर। देखिए कितना परफेक्ट कलर आया हुआ है चिल्ले का और ये चिल्ला हमारा बनकर रेडी हो चुका है। इसे भी मैं दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दूंगी। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। देखिए इसी तरीके से आप plane chilla बना कर तैयार कर सकते हैं और अपने बच्चों को छोटी भूख लगे तो बनाकर आप खिला सकते हैं।
इसी तरीके से आप तवे पर एक कप बैटर डाल दीजिए चिल्ले का और उसे राउंड शेप में आप हल्के से घुमाते रहिए हाथों से और उसके बाद दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दीजिए। उसके ऊपर आप ऑयल को स्प्रिंकल कर दीजिए और एक साइड से जब चिल्ला आपका सिक जाए तो आप दूसरे साइड से इसे दो से तीन मिनट के लिए सेक लीजिए। इसी तरीके से आप सारे चिल्ले बनाकर रेडी कर सकते हैं और फटाफट से आप इसे सर्व कर सकते हैं। देखिए हमारा चिल्ला आपको मैंने दो से तीन बार बता दिया है बनाना। आप इस चिल्ले को सिक्स से ट्वेल्व मंथ के बेबीज़ को भी बनाकर खिला सकते हैं, ये बहुत ही हेल्दी होता है। अगर आपको मेरी प्लेन चिल्ले की रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और सुबह के नाश्ते में इसे ज़रूर बनाकर खाइए तीखी चटनी के साथ, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अल्लाह हाफिज़।